देखिए यहाँ पे कुछ block diagram of control unit दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन रजिस्टर होता है जैसे ही कंट्रोल यूनिट में, ठीक है। तो कंट्रोल यूनिट में फ्लैग्स और क्लॉक्स जो होते हैं ये सब, उसके बाद control signal within CPU, control unit CPU का सिग्नल पूरा कंट्रोल करता है। उसके अलावा control signal to control bus, जो कंट्रोल बस होता है उसका कंट्रोल सिग्नल कंट्रोल करता है। Control signal from control bus, जो कंट्रोल बस से सिग्नल आता है उसको भी कंट्रोल करता है कंट्रोल यूनिट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला हमारा टॉपिक है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको हम लोग सीपीयू कहते हैं। The ALU and the CU of the computer system are jointly known as the central processing unit. तो जो एएलयू होता है और जो सीयू होता है वो दोनों को अगर हम लोग ज्वाइन कर देंगे, एक साथ मिला देंगे, तो उसको हम लोग सीपीयू कहते हैं, ठीक है। The term CPU relate to a specific chip और the processor. CPU may be considered as the brain of any computer system. तो जो टर्म है सीपीयू वो हम लोग रिलेट कर सकते हैं एक स्पेसिफिक चिप या प्रोसेसर से। सीपीयू को हम लोग कंसीडर करते हैं कंप्यूटर का ब्रेन, मतलब कंप्यूटर का दिमाग होता है सीपीयू। जैसे हमारे अंदर दिमाग होता है वैसे कंप्यूटर का जो दिमाग होता है उसको हम सीपीयू है वो, ठीक है। तो अगर आप सीपीयू निकाल देंगे कंप्यूटर से तो कुछ काम नहीं करेगा, बिना सीपीयू कंप्यूटर चलेगा ही नहीं। It is just like brain that take all major decision. और सीपीयू जो है एक ब्रेन की तरह है, जैसे हमारे ब्रेन में हम लोग अपना सारा मेजर डिसीजन दिमाग से लेते हैं, वैसे ही सीपीयू भी अपना कंप्यूटर के अंदर सारा डिसीजन लेता है। Makes all sort of calculation, सारे तरह के कैलकुलेशन करता है CPU. And direct different part of computer function, जो कंप्यूटर फंक्शन होते हैं कंप्यूटर के अंदर उन सबको डिफरेंट पार्ट को वो डायरेक्ट करता है, डायरेक्शन देता है कि आपको ऐसे ऐसे काम करना है। By activating and controlling the operation, उस ऑपरेशन को, किसी भी ऑपरेशन को कंट्रोल या एक्टिवेट करके, ठीक है। The fundamental operation of the most CPU is to execute a series of instruction called a program. जो फंडामेंटल ऑपरेशन होता है ज़्यादातर सीपीयू का वो ये होता है कि वो एग्जीक्यूट करे एक सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शन, मतलब एक इंस्ट्रक्शन का सीरीज होगा कि अच्छा पहले ये करना है, उसके बाद ये, फिर ये, फिर ये, इस तरह का सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शन होगा, उसको हम लोग प्रोग्राम कहते हैं। उसको एग्जीक्यूट करना सीपीयू का काम होता है, ठीक है। The different chip manufacture use different measuring standard to measure the processor speed. तो जो डिफरेंट चिप मैन्युफैक्चरर होते हैं वो यूज करते हैं डिफरेंट मेजरिंग स्टैंडर्ड मेजर करने के लिए प्रोसेसर की स्पीड को, ठीक है। अलग अलग तरह से अलग अलग सब लोग जो है इंटेल वाले अपना अलग मैं कि उनका क्राइटेरिया होता है, उसके बाद एएमडी का जो आता है एएमडी वाले अपना अलग करते हैं, तो वो सबका अपना अपना डिफरेंट मैन्युफैक्चरर का अलग अलग क्राइटेरिया होता है मेजर करने का, ठीक है। It depend on the circuit board, और ये सर्किट बोर्ड पे भी डिपेंड करता है जिसमें सीपीयू लगा हुआ है। That the chip is housed in, housed in मतलब लगा हुआ है, ठीक है। और द मदरबोर्ड, या फिर मदरबोर्ड पे भी डिपेंड करता है, ठीक है, कि कैसा मदरबोर्ड है। The motherboard contain the circuitry and connections that allow the various component of the communicate to communicate with each other. तो जो मदरबोर्ड होता है ये एक कंटेन करता है सर्किटरी और कनेक्शन सभी अलग डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट कंप्यूटर के, जो कि अलाउ करता है सभी कंपोनेंट को एक साथ कम्युनिकेट करने में, बातचीत करने में। तो देखिए यहाँ पे सीपीयू के कुछ फोटो दिए हुए हैं। देखिए यहाँ पे AMD का सीपीयू आपको दिख जाएगा, कुछ इस तरह का इतना छोटा होता है सीपीयू जो है हाथ में पकड़ेंगे, एक स्क्वायर कॉइन से समझ लीजिए दो गुना होता है। आप नॉर्मल पाँच रुपये एक दो रुपये का कॉइन लेंगे उससे लगभग डेढ़ दो गुना होता है बस, और ये स्क्वायर शेप में होता है। तो ये देखिए यहाँ पे इंटेल का ये सीपीयू है आई फाइव आई सेवन, वैसे AMD का यहाँ पे राइजन है, AMD Ryzen five है और इसके अलावा सेवन नाइन इस तरह के आते हैं। तो इस तरह का सीपीयू होता है, यही सारा काम देखता है आपका। अगला हमारा टॉपिक है system unit. A computer system unit contain many part. एक कंप्यूटर सिस्टम यूनिट जो होता है उसके अंदर बहुत सारे पार्ट होते हैं। पोर्ट एंड कनेक्टर, सबसे पहले पोर्ट एंड कनेक्टर्स के बारे में दिया हुआ है, आइए देखते हैं। A port is a connector located on the motherboard और ऑन अ सेपरेट एडाप्टर। तो एक पोर्ट होता है जो वो एक तरह का कनेक्टर होता है जो कि लोकेटेड होता है मदरबोर्ड में या फिर एक सेपरेट एडाप्टर में। A port and connector allow the computer to communicate with different devices and peripherals attach with it. तो एक पोर्ट या कनेक्टर जो होता है, तो एक जो पोर्ट या कनेक्टर होता है वो कंप्यूटर को अलाउ करता है कम्युनिकेट करना डिफरेंट डिफरेंट डिवाइसेस से। जैसे कि पोर्ट और कनेक्टर यहाँ दिया हुआ है, तो जो जैसे आप पेन ड्राइव लगाएंगे तो वो पोर्ट में ही लगाएंगे, कनेक्टर में ही लगाएंगे। जैसे आपको अलग डिस्प्ले लगाना है तो लैपटॉप से अगर एक्सटर्नली डिस्प्ले लगाना है तो आपको पोर्ट के थ्रू ही लगाना पड़ेगा, कनेक्टर के थ्रू लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ ऐसा होता है पोर्ट और कनेक्टर। ये वीजीए पोर्ट है, ये HDMI है, ये सी टाइप है, तो इस तरह के कनेक्टर होते हैं। अगला हमारा टॉपिक है power supply. Power supply changes normal household electricity into electricity that a computer can use. तो पावर सप्लाई जो होता है वो चेंज करता है एक नॉर्मल हाउस होल्ड इलेक्ट्रिसिटी से वो इलेक्ट्रिसिटी में जो कि कंप्यूटर यूज कर सके, इस्तेमाल कर सके। तो बिना पावर सप्लाई के आप कंप्यूटर नहीं चला सकते, ठीक है। अब पावर सप्लाई और पावर सप्लाई यूनिट जिसको हम लोग PSU बोलते हैं, is an internal component use to supply the power to the component of a computer. तो एक जो पावर सप्लाई होता है या फिर पावर सप्लाई यूनिट होता है जिसको PSU कहते हैं, वो एक इंटरनल कंपोनेंट होता है जो कि कंप्यूटर में यूज किया जाता है पावर को सप्लाई करने के लिए कंप्यूटर के कंपोनेंट के अंदर, ठीक है, अलग अलग कंपोनेंट के अंदर। जैसे कि आपको सीपीयू में पावर चाहिए, जीपीयू में पावर चाहिए, मदरबोर्ड में पावर चाहिए, इन सब चीज़ों को पावर देने के लिए पावर सप्लाई का यूज होता है। Power supply is rated by the number of watt it generate. तो पावर सप्लाई जो है रेट किए जाते हैं इतना नंबर का वाट वो लोग जनरेट कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे 650 लिखा हुआ है, TX 650, तो यानी कि यह 650 वाट की है। उस तरह से यहाँ देखिए दूसरा है, ये भी 650 वाट का है। तो इस तरह के पावर सप्लाई होता है जो कंप्यूटर के अंदर लगते हैं। दोस्तों हमारा अगला टॉपिक है मदरबोर्ड।
The motherboard is the main circuit board of a micro computer. तो देखिए दोस्तों, मदरबोर्ड जो होता है मेन सर्किट बोर्ड होता है एक कंप्यूटर का, ठीक है। मदरबोर्ड से ही सारी चीज़ें कनेक्टेड होती हैं, सबसे मेन पार्ट होता है। इसके नाम से आप पता लगा सकते हैं मदरबोर्ड, यानी कि सारे बोर्ड्स का मदर, यानी कि जितने भी इसमें स्विच लगेंगे, सीपीयू, जीपीयू, रैम, रोम, जितना भी सब चीज़ लगेगा उन सब का मदर, तो सब कुछ को कनेक्ट करता है मदरबोर्ड, बहुत ही मेन पार्ट होता है। It is also known as the main board और सिस्टम बोर्ड। और मदरबोर्ड को दूसरे नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि मेन बोर्ड या फिर सिस्टम बोर्ड से। It is the circuit board in which all the component are connected through cable within a personal computer. Motherboard एक तरह का सर्किट बोर्ड होता है जिसमें सभी तरह के कंपोनेंट जो होते हैं कंप्यूटर के अंदर वो सब कनेक्टेड होते हैं एक केबल के थ्रू पर्सनल कंप्यूटर में, ठीक है। Many devices are connected with motherboard directly और इनडायरेक्टली। बहुत सारी डिवाइसेज जो होती हैं वो कनेक्टेड होती हैं मदरबोर्ड से या फिर डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली, ठीक है। Motherboards usually provide the interface between the CPU, memory and input output peripheral circuit. Motherboard जो होती हैं वो ज़्यादातर हमको ये प्रोवाइड करती हैं कि वो एक तरह से इंटरफेस प्रोवाइड करती हैं सीपीयू में, मेमोरी में और इनपुट आउटपुट पेरिफेरल सर्किट्स में, ठीक है। उसके अलावा मेन मेमोरी हो गया, उसके अलावा मदरबोर्ड जो होती हैं वो फैसिलिटी प्रोवाइड करती हैं इनिशियल सेटअप के लिए कंप्यूटर का, जैसे ही हम लोग पावर ऑन करते हैं। जैसे मान लीजिए आप अपना सिस्टम बनाएंगे जब, तो उसमें सीपीयू जीपीयू हर एक चीज़ लगा देंगे तो उसमें कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं रहेगा। तो उसके लिए जो इनिशियल सेटअप होता है वो बायोस में जाके करना होता है। तो बायोस सेटिंग में जाके ये सब चीज़ें जो होती हैं मदरबोर्ड की वजह से ही पॉसिबल हो पाती हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक फोटो दिया हुआ है मदरबोर्ड का, मैं आपको इसको लार्ज करके दिखाता हूँ। देखिए इस तरह का होता है मदरबोर्ड। इसी के अंदर यहाँ पे जहाँ मेरा कर्सर है यहाँ पे जो है इसके अंदर जो स्क्वायर है यहाँ पे सीपीयू लगता है, और ये जो चार लाइनें दी हुई हैं इसके अंदर आपका रैम लगता है, यहाँ पे रोम लगता है, इस तरह का यहीं पे जीपीयू लगता है। तो इस तरह का होता है मदरबोर्ड, ठीक है। और यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे अलग अलग पिन दिए हुए हैं, तो यहाँ से सारा चीज़ें कनेक्टेड रहती है। ये एकदम ब्लैंक मदरबोर्ड है, इसमें कोई भी वायर वगैरह नहीं यूज हुई है, मगर आपका मदरबोर्ड ऐसे ही दिखता है। अगर आप अभी नया कंप्यूटर लेंगे, मदरबोर्ड खरीदने जाएंगे, कुछ इस तरह का दिखेगा, ठीक है। वॉन न्यूमान आर्किटेक्चर, तो आइए देखते हैं वॉन न्यूमान आर्किटेक्चर क्या होता है। Mathematician John von Neumann concluded a computer architecture which form the core of nearly every computer system in use today. तो एक मैथमेटिशियन थे जिनका नाम था जॉन वॉन न्यूमान, उन्होंने एक तरह से कॉन्क्लूड किया एक कंप्यूटर आर्किटेक्चर को जो कि आज के समय एक कोर बना। आज के समय जितने भी कंप्यूटर हैं उनका एक कोर है, ठीक है। जितने भी टाइप के आपको कंप्यूटर सिस्टम आज मिलेंगे उनका जो फॉर्म ऑफ कोर है वो इनकी वजह से बना है, ठीक है।
This architecture is known as von Neumann architecture. इस आर्किटेक्चर को जाना जाता है वॉन न्यूमान आर्किटेक्चर के नाम से। It is a design model for the modern computer. ये एक डिजाइन मॉडल है सभी मॉडर्न कंप्यूटर्स के लिए, which has central processing unit, जिसके अंदर सीपीयू होता है, and the concept of memory use for storing both data and instruction. और उसके अंदर ऐसा कॉन्सेप्ट होता है कि उसके अंदर मेमोरी जो यूज हो रही है उसमें स्टोर किया जाता हो डाटा और instruction. This model implement the storage program concept in which the data and the instruction both are store in the memory. और ये मॉडल इम्प्लीमेंट करता है जो स्टोर्ड प्रोग्राम है उनके कॉन्सेप्ट को, in which the data and instruction, जिसमें डाटा और इंस्ट्रक्शन दोनों चीजें स्टोर की जाती हैं मेमोरी में, ठीक है। All computer share the same basic architecture. सारे कंप्यूटर जो होते हैं वो सेम बेसिक आर्किटेक्चर जो है शेयर करते हैं, विच है मेमोरी, जिसके अंदर मेमोरी होता है, आईओ सिस्टम होता है, इनपुट आउटपुट सिस्टम, उसके अलावा अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट होता है एएलयू, एंड कंट्रोल यूनिट होता है सीयू। और एएलयू और सीयू को हम लोग दोनों को एक साथ मिला दें तो उसको सीपीयू कहते हैं, ठीक है। यानी ये पूरा यहाँ से लेके जो यहाँ तक है, मतलब इसका मतलब है सीपीयू। इसके यहाँ पे अगर आपको दूसरा शब्द यूज करना है तो सीपीयू यूज कर सकते हैं। तो ये है वॉन न्यूमान आर्किटेक्चर का सिस्टम। तो देखिए यहाँ पे एक बॉक्स की तरह होता है जिसको हम लोग कैबिनेट बोलते हैं, इनपुट डिवाइसेस होती हैं। उसके बाद यहाँ पे प्रोसेसिंग में कंट्रोल यूनिट होता है, अर्थमेटिक और लॉजिक यूनिट होता है। उसके अंदर भी register, P C, C I R, A C, M A R, M D R और मेमोरी यूनिट होता है, यहाँ पे डाटा स्टोर होता है। उसके बाद आउटपुट बन जाता है। तो ये है वॉन न्यूमान सिस्टम, ठीक है। हमारा अगला टॉपिक है classification of computers. Computer are available in different size, shape and weight. जो कंप्यूटर्स हैं वो अवेलेबल हैं डिफरेंट साइज, शेप और वेट में। या कोई आपको दो ढाई के जी का जो है लैपटॉप की बात करें जो कंप्यूटर की ही कैटेगरी में आता है, तो एक लैपटॉप आपको मिलेगा जिसका वेट होगा ढाई के जी के आसपास, और वही जो है लैपटॉप एक और कैटेगरी में मिलेगा जिसका वेट होगा वन के जी के आसपास, वन पॉइंट फाइव के जी। अलग अलग साइज, शेप और उनका वेट भी अलग रहता है। इस तरह के मिलते हैं, जैसे नोटबुक्स मिलते हैं, उसके अलावा गेमिंग पीसीस होते हैं, ठीक है, नॉर्मल यूजर के लिए पीसी होते हैं, मिड टावर, हाई टावर, ये इस तरह के पीसी होते हैं। हम लोग आगे देखेंगे कैसे कैसे होते हैं, कैसे दिखते हैं। Due to the different sizes and shape they perform different sort of job for one another. और कंप्यूटर के डिफरेंट साइजेस और शेप की वजह से कंप्यूटर जो होते हैं वो परफॉर्म करते हैं डिफरेंट सॉर्ट ऑफ जॉब, यानी कंप्यूटर करते हैं अलग अलग तरह के जॉब एक दूसरे से, मतलब कि अलग अलग कंप्यूटर अलग अलग जॉब के लिए बनाए जाते हैं। यहाँ कहने का यही मतलब है, ठीक है। They can be classified in different way. Computer जो है क्लासीफाई किए जाते हैं अलग अलग तरीके से। All the computer are design by qualified computer architects who design these machine as per different requirement. सारे कंप्यूटर होते हैं वो डिजाइन किए जाते हैं एक क्वालिफाइड कंप्यूटर आर्किटेक्ट के द्वारा, जो कि डिजाइन करता है इन मशीनों को उसके डिफरेंट डिफरेंट रिक्वायरमेंट के द्वारा, ठीक है। जैसे किसी को गेमिंग करनी है तो उसके अंदर जीपीयू अच्छा लगाएगा, किसी को गेमिंग नहीं करनी है, बेसिक काम करना है उसके अंदर की जीपीयू नहीं रहेगा तब भी काम चल जाएगा। तो इस तरह के जो है रिक्वायरमेंट होती है लोगों की, उस हिसाब से आपको कंप्यूटर बनाना चाहिए अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ठीक है। A computer that is use in home differ in size and shape from computer being use in hospital. तो एक कंप्यूटर जो कि घर में यूज होता है वो उसका साइज जो है डिफरेंट होगा, उसका शेप और साइज डिफरेंट होगा दूसरे कंप्यूटर से जो कि हॉस्पिटल वगैरह में यूज हो रहा है। तो एक हॉस्पिटल कंप्यूटर अलग होगा और घर में यूज करने वाले कंप्यूटर अलग होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे एक हॉस्पिटल का कंप्यूटर यहाँ पे दिया हुआ है, ये यह यूएस वगैरह के हॉस्पिटल है, वहाँ पे देखिए हाईटेक टेक्नोलॉजी यूज होती है। तो आप लोग देख सकते हैं किस तरह का यहाँ पे इसका स्क्रीन है और यहाँ पे देखिए हाईटेक सॉफ्टवेयर चलते हैं जो कि हम लोग normal day to day life में नहीं यूज कर सकते। और यहाँ पे बहुत सारे जो भी रिजल्ट आते हैं, मशीनें होती हैं बड़ी बड़ी, उनके प्रोग्राम अलग अलग स्पेशलाइज होते हैं सिर्फ डॉक्टरों को यूज़ करने के लिए जो बनाती हैं अलग अलग सॉफ्टवेयर कंपनियाँ। तो इस तरह का देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। तो ये इस तरह का आपने कभी किसी घर पे नहीं देखा होगा कंप्यूटर, आपका घर कंप्यूटर एकदम नॉर्मल सा कंप्यूटर रहता है, ठीक है। Following section are going to describe different classification of computer. आगे आने वाले फॉलोइंग सेक्शन जो है वो डिस्क्राइब करने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर्स के बारे में। The term capacity refer to the volume of work और the data processing capacity a computer can handle. तो कैपेसिटी जो टर्म है इसको रिफर किया जाता है कि क्या वॉल्यूम ऑफ वर्क यानी क्या वॉल्यूम से काम कर सकेगा या फिर डाटा प्रोसेस कर सकेगा कंप्यूटर की कैपेसिटी, मतलब कि कंप्यूटर की कैपेसिटी कितनी है कि वो डाटा कितना हैंडल कर सकता है, ठीक है। Their performance is judged by the computer के परफॉर्मेंस जज किए जाते हैं। सबसे पहला है amount of data that can be store in memory, मतलब कि कितना अमाउंट का डाटा कंप्यूटर के अंदर स्टोर किया जा सकता है उसके मेमोरी में। Speed of internal operation of computer, speed क्या होगी अगर इंटरनली जो ऑपरेशन हो रहा है कंप्यूटर के अंदर उसकी जो किसी की स्पीड अगर ज़्यादा होगी और किसी की स्लो होगी तो जो ज़्यादा स्पीड है वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। Number and type of peripheral devices, कितने नंबर के और टाइप के पेरिफेरल डिवाइसेस होते हैं उसके बेस पे। Amount and type of software available for use with the computer, और कितने अमाउंट या टाइप के सॉफ्टवेयर जो है अवेलेबल है कंप्यूटर के यूज के लिए। The capacity of early generation computer were determined by their physical size. The larger the size, the greater the volume. तो जो कैपेसिटी होती है पहले के जनरेशन की कंप्यूटर की वो डिटरमाइन की जाती थी, यानी कि पहचानी जाती थी उनके फिजिकल साइज से, यानी कि उनके फिजिकली वो कैसा दिखता है इसके इस बेस पे डिटरमाइन की जाती थी कि उसकी साइज़ क्या होगी। जैसे कि जितना बड़ा साइज होगा उतना ज़्यादा उसका वॉल्यूम होगा। In computer term size and speed of operation are at present proportionate to each other. और कंप्यूटर के टर्म में साइज और स्पीड जो होती है ऑपरेशन की वो प्रेजेंट प्रोपोर्शनेट है एक दूसरे से, ठीक है। Generally though recent technology is tending to create smaller machine making it possible to package equivalent speed and capacity in a smaller format. Generally लेकिन आज के रिसेंट टेक्नोलॉजी के टाइम में ये मैं कि पॉसिबल है कि जो स्मॉलर साइज में ही जैसे कि कोई साइज कंप्यूटर का बड़ा है और उसको कॉम्पैक्ट साइज में करना पॉसिबल है और इक्विवेलेंट परफॉर्मेंस और स्पीड भी लेना पॉसिबल है, क्योंकि आज के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा कॉम्पैक्ट और टेक्नोलॉजी एडवांस हो गई है। ठीक है, अगला हमारा टॉपिक है माइक्रो कंप्यूटर्स के बारे में। तो ये देखते हैं माइक्रो कंप्यूटर्स क्या होते हैं। The mass production of silicon chips in 1971 has made it possible to put a brain into all sort of machine. तो जो मास प्रोडक्शन है सिलिकॉन चिप्स का 1971 में जो शुरू हुआ था, उसकी वजह से पॉसिबल हो पाया कि एक ब्रेन को ऑल सॉर्ट ऑफ मशीन में फिट करना। ठीक है, one such machine is micro computer, और इस तरह की एक मशीन को हम लोग माइक्रो कंप्यूटर भी कहते हैं। This machine has taken fullest advantage of the use of large scale integration of silicon chip, और ये मशीन ने पूरा एडवांटेज लिया हुआ है यूज करना large scale integration silicon chips का। The microprocessor literally contain a computer on a chip that can pass through the eye of needle. और माइक्रो प्रोसेसर आज के समय लिटरली कंटेन करता है कंप्यूटर एक चिप के अंदर जो कि पास कर सकता है एक आई ऑफ नीडल के through. Microcomputer memories are generally made of semiconductor fabricated on silicon chip. Microcomputer memory जो होती है वो जनरली बनी होती है सेमीकंडक्टर फैब्रिकेटेड जो कि बना होता है सिलिकॉन चिप्स से। ठीक है, It is a digital computer system under the control of a stored program that uses a microprocessor, a programmable read-only memory, ROM and a random access memory. तो एक जो डिजिटल कंप्यूटर सिस्टम होता है वो under the control of store program, जो स्टोर प्रोग्राम के कंट्रोल के अंडर होता है, दैट यूजेस जो कि यूज करता है माइक्रो प्रोसेसर, एक प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी जिसको हम लोग रोम बोलते हैं, एंड अ रैम जिसको हम लोग रैंडम एक्सेस मेमोरी बोलते हैं। The ROM define the instruction to be executed by the computer while RAM is the functional equivalent of computer memory. तो रोम जो है वो डिफाइन करता है इंस्ट्रक्शन जो भी एग्जीक्यूट किए जाएंगे कंप्यूटर को, जबकि जो रैम होता है वो फंक्शन करता है इक्विवेलेंट कंप्यूटर मेमोरी है। Today microprocessor are called as personal computer, more commonly as PCS. आज के समय में जो माइक्रो कंप्यूटर है उनको बोला जाता है पर्सनल कंप्यूटर, ज़्यादा कॉमनली उनको पीसीएस बोला जाता है। ठीक है, these are small relatively inexpensive computer design for personal use and home और ऑफिस। यहाँ पे कुछ स्मॉल यानी छोटे, रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव मतलब कम एक्सपेंसिव यानी कि अफोर्डेबल रेट में कंप्यूटर डिजाइन किए गए हैं पर्सनल यूज के लिए घर पे या फिर ऑफिस में। तो देखिए यहाँ पे एक छोटा सा कंप्यूटर है जिसको हम लोग रास्पबेरी पाई बोलते हैं। ये पूरा कंप्यूटर है। इसके अलावा आपको सिर्फ एक मॉनिटर की ज़रूरत है और कीबोर्ड माउस की, और आप इसको चला सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये सीपीयू लगा हुआ है और इसमें रैम भी लगा हुआ है। ठीक है, दो चार आठ जीबी तक रैम इसमें रहता है। एचडीएमआई पोर्ट है, माइक्रो HDMI, जो कि 4K तक सपोर्ट करता है। USB सी सप्लाई है यहाँ से, ठीक है। उसके अलावा USB hub है, गीगाबिट है, आपको अगर वो लेना है लाइन के थ्रू इंटरनेट। और ये पूरा कंप्यूटर है, आपको बस इसमें कीबोर्ड माउस लगाना है और यूज करना है। सोचिए कि इतना छोटा है और ये आप बिल्कुल एकदम हथेली पे रख सकते हैं, इतना छोटा होता है। यहाँ पे उसी का एग्जांपल दिया हुआ है। देखिए इसका एक रेट है, मैं आपको दिखा दूँ तो देखिए ये छः हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है, जिसके साथ आपको एक टेन इंच की स्क्रीन मिल रही है। इसमें आपको बस कीबोर्ड और माउस लगाना है और आप यूज़ कर सकते हैं। यही चीज़ है जो मैंने यहाँ पे दिखाया है, तो यही चीज़ है। यहाँ पे देखिए ये लगा हुआ है, इसको बस आप मॉनिटर से कनेक्ट कर दीजिए और एक कीबोर्ड माउस लगा लीजिए, हो गया, आप चला सकते हैं, पूरा कंप्यूटर हो गया। और इसमें मैं बेसिक काम कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि यूजलेस होता है, लेकिन हाँ मैं भी उतना पावरफुल नहीं होता, बहुत ही बेसिक काम हो सकता है। थोड़ा भी हैवी काम वगैरह आप इसमें नहीं कर सकते, जैसे कि अगर आपको इसमें वीडियो एडिटिंग करनी है या गेमिंग करनी है तो वो सब नहीं हो पाएगा। नॉर्मल ऑफिस का काम है, एम एस ऑफिस वगैरह चलाना है, वेब ब्राउजिंग करना है, मूवी वगैरह देखना है, उसके लिए बढ़िया रहता है।